Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो शेयर करने वाला हूं, जिसका आप सभी को काफी टाइम से इंतजार था। तो मैं बेसिकली जो बात कर रहा हूं मैं वो मैं बात कर रहा हूं आपके यूपी बीएससी नर्सिंग के कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के बारे में, ठीक है। तो यूपी बीएससी नर्सिंग का जो एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिल होने, जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होना है वो जल्दी ही स्टार्ट होने वाला है और इसका ऑफिशियल जो है नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, ठीक है। तो यहां पर जो सबसे ज्यादा शॉकिंग न्यूज है वो ये है कि इस बार जो है आपका एंट्रेंस एग्जाम केजीएमयू कंडक्ट नहीं करवाने वाला और फिर से ये जो अथॉरिटी है ये एबीवीएमयू के पास चली गई है, ठीक है। अभी मैं उसका जो ऑफिशियल प्रूफ है वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं, तो प्लीज एंड तक वेट कर लो, ठीक है। तो अभी जैसे मैंने गूगल अपना खोल रखा है यहाँ पे गूगल सर्च, और यहाँ पे जो है मैं एबीवीएमयू टाइप करता हूं, ठीक है। तो एबीवीएमयू जब आप यहां पर सर्च करोगे, पहला वाला जो वेबसाइट का लिंक आएगा abvmuup.edu.in, ठीक है, इस वेबसाइट पर जाना है। तो अभी ये कुछ ही देर पहले इंफॉर्मेशन अपडेट हुई है और मैंने सोचा कि मैं आपको तुरंत ही बता दूं सो that कि आपको फ्यूचर पर्सपेक्टिव के लिए सारी इंफॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। बाकी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि जल्दी इसके एप्लीकेशन फॉर्म आने वाले हैं और प्रिपरेशन वगैरह कैसे करनी है उन सभी पर भी मैं आपको टिप्स देता रहूंगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अब यहां पर देखोगे नीचे जब आप आओगे यहां पर देख सकते हो ये रेड कलर के बॉक्स में जो आपके लिए बड़ा बड़ा सा नोटिस यहां पर हाईलाइट करके लिखा गया है कि Atal Bihari Vajpayee medical university ABVMU UP Lucknow is conducting common nursing entrance test for academic session 2023-24 for BSc, post basic BSc, MSc and NP, NPCC nursing courses, ठीक है। तो यहां से आपको ये बात कंफर्म हो गई। साथ ही ये लिखा है Details for filling form will be available soon. All form will be filled through online mode only. Interested candidate are request to visit the site regularly. ठीक है, तो यहाँ पर आप ये चीज समझ गए कि एबीवीएमयू इस बार जो है आपका नर्सिंग का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट करवाएगा, चाहे वो बीएससी नर्सिंग हो, चाहे वो पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग हो, चाहे वो एमएससी नर्सिंग हो या फिर एनपीसीसी हो, ठीक है। तो चारों ही कोर्सेज के लिए अब एबीवीएमयू करवाने वाला है। और अब ये नहीं पता कि ऐसा हुआ क्यों है, क्योंकि लास्ट ईयर जो वो केजीएमयू के पास अथॉरिटी चली गई थी, लेकिन फिर से अब वापस जो है एबीवीएमयू के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आ चुकी है। तो अब आपके मन में क्वेश्चन ये होगा कि केजीएमयू में अगर हमें एडमिशन लेना है तो केजीएमयू का क्या होगा, कि क्या केजीएमयू में जो एडमिशन है नर्सिंग कोर्स में, मतलब बीएससी नर्सिंग में, वो भी क्या एबीवीएमयू के थ्रू ही होगा जो एबीवीएमयू कॉमन एंट्रेंस टेस्ट करवाएगा, या केजीएमयू खुद का अपना अलग करवाएगा। तो देखो मेरे अकॉर्डिंग, मतलब मेरा जो एक्सपीरियंस है, ठीक है, तो जो मैं चीज अभी तक देख रहा हूं उसके बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूं कि केजीएमयू जो है वो अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम अपना अलग ही करवाएगा, वो इनसे आ, मतलब वो इनकी काउंसलिंग से अपने यहां पर एडमिशन नहीं लेगा।
ठीक है, क्योंकि ABVMU जो है उस पर KGMU ज्यादा ट्रस्ट नहीं करता है, क्योंकि ABVMU के जो मतलब पास्ट एक्सपीरियंसेस है, इनका जो पास्ट बिहेवियर है वो काफी ज्यादा मतलब आ, मतलब बहुत ज्यादा स्टेबल नहीं है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूं मैं कि KGMU जो है वो खुद का b.sc nursing का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाएगा, बाकी ABVMU जो करवाएगा एंट्रेंस एग्जाम, जितने भी बाकी जो आपके गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस हैं यूपी में, उनके जो एडमिशन होंगे वो आपके ABVMU कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू होंगे, ठीक है। तो इस बार जो है कुछ चीजें जो हैं आपके लिए बहुत ज्यादा चेंज हो चुकी हैं। तो अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि अगर सपोज आपको अगर KGMU भी अपना अलग एंट्रेंस एग्जाम करवाता है और ABVMU अपना अलग करवाता है, तो होगा ये कि अगर आपको दोनों के लिए अप्लाई करना करना है तो दो फॉर्म फिल करने पड़ेंगे, दोनों की फीस अलग अलग पे करनी पड़ेगी। तो फिर से जो है आपका लॉस यहाँ पर दिख रहा है मुझे, ठीक है। उसके बाद जब काउंसलिंग होगी तो उसमें भी फीस जो लगेगी फिर बार बार अलग अलग करना पड़ेगा। तो ये चीज यहाँ पर जो है थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड इन्होंने फिर से बना दी है, ठीक है। तो मुझे तो ये ज्यादा सही नहीं लग रहा। अगर मतलब पिछली बार के अकॉर्डिंग होता जब KGMU ने करवाया था सब कुछ तो प्रॉपर तरीके से हुआ था, लेकिन अब फिर से जो है ABVMU इसके अंदर आ चुका है, तो अब जो है चीजें फिर से मुझे नहीं लगता कि कुछ सही तरीके से होने वाली है, ठीक है ना। तो अपना जो भी रिव्यू है इसके ऊपर कि आपको क्या फील हो रहा है ये चीज पता लगा जब आपको पता लगी है, ठीक है, कि क्या आप इस चीज से सेटिस्फाई हो नहीं हो, तो कमेंट सेक्शन में मुझे अपने रिव्यू जरूर बताना। बाकी इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप मानकर चल सकते हो कि 15 से 20 दिन में आ जाएगा, तो उसके लिए तैयार हो, अपनी प्रिपरेशन को करते रहो। जून में जा जून में ही कहीं जो है आपका एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट होगा, ठीक है। बाकी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, so that next official update जैसे ही आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी भी जो है शायद मैं ही पहला हूं जिसने आपको अपडेट दिया है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। और कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.